नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr. Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा असम के गोरखा समुदाय के सिटीजनशिप के बारे में। रिसेंटली असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा की कैबिनेट ने यह फैसला लिया कि असम में रहने वाले गोरखा समुदाय के लोगों की नागरिकता को प्रमाणित करने के लिए Foreigners Tribunal नाम की जो एक अदालतें होती है, क्वासी जुडिशियल बॉडी है, इसमें उनके खिलाफ केस नहीं चलाया जाएगा और जितने भी केस चल रहे हैं उनको विड्रॉ कर लिया जाएगा। लेकिन ये पूरा मामला क्या है, सीएए, NRC, Assam अकॉर्ड्स, इस सब के बीच में gurkhas का क्या लेना देना है, इसी को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो आगे बढ़ें उससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी प्लस कोर्स या Special Classes की अपडेट्स आपको वहां पर प्राप्त हो जाएंगी, नोटिफिकेशन मिल जाएगा और लेक्चर्स के पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। और टेलीग्राम चैनल सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगर यूट्यूब पे नोटिफिकेशन आए ना आए, टेलीग्राम पे हमेशा नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और याद रखिए कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि पाथफाइंडर को जरूर सब्सक्राइब करें और अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आपके एक लाइक से यूट्यूब के एल्गोरिदम को यह समझ में आता है कि वीडियो अच्छा है, देखने लायक है, तो उसे वो दूसरों को भी सजेस्ट करता है। असम का इतिहास काफी कॉम्प्लिकेटेड रहा है। जब से असम ब्रिटिश रूल के अंडर में आया 1826 में, उसके बाद से यहां पर असम के बाहर के क्षेत्र के कई लोग आने लगे और उसके कारण यहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है उसमें कई बदलाव देखे जाते हैं। तो असम में जो मेन समस्या लोगों को, वहां के लोकल लोगों को होनी शुरू हुई आजादी के बाद, वो इस चीज से थी कि यहाँ ईस्ट पाकिस्तान, तत्कालीन ईस्ट पाकिस्तान से आने वाले बंगाली जो लोग हैं, चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो, वो आकर ब्रह्मपुत्र वैली में बड़ी संख्या में सेटल होने लगे थे। साथ ही साथ कई लोग यहाँ बिहार से भी यहाँ पर आकर सेटल हुए थे और इसी क्रम में gurkhas भी यहाँ नेपाल से आकर सेटल हुए थे। उसके पीछे रीजन क्या है कि गोरखा जो हैं वो ब्रिटिश आर्मी में बड़ी संख्या में रिक्रूट होते थे। तो जब ब्रिटिश आए, उनकी आर्मीज आई, रेलवे का काम हुआ, तो उसके लिए बहुत सारे गोरखा वर्कर्स आए, तो उनके जो वंशज हैं वो यहीं पर बस गए। तो इस प्रकार से असम जो है एक मेल्टिंग पॉट सा बनता गया और इसके कारण असम का हिस्ट्री, असम का जो कल्चरल सिनेरियो है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। अब अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इस पर भी एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊं तो कमेंट में मेंशन करना, क्योंकि यहां पर मैं असम अकॉर्ड के बारे में एक ब्रीफ आइडिया आपको दे रहा हूं, बहुत डिटेल में हम यहां पर नहीं जाने वाले। तो 1970 के दशक में असम के जो लोग हैं वो कहते हैं कि जो असमिया लोग हैं उनके अलावा बाहर के लोग यहां पर बढ़ गए हैं, बहुत ज्यादा हो गए हैं, तो उनकी डिमांड होती है कि सरकार बाहरी लोगों को रजिस्टर करे और उन्हें देश से बाहर या असम से बाहर निकाल दे। कई सालों तक चले प्रदर्शनों के बाद भारत की केंद्र सरकार ने, तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने असम के इन ऑर्गेनाइजेशंस के साथ एक समझौता किया जिसको असम अकॉर्ड कहा जाता है 1985 का। और इसमें यह बात कही गई कि हाँ, बाहर के जो लोग यहाँ पर आकर बस गए हैं उनको रजिस्टर किया जाएगा और उन्हें देश से बाहर भेजा जाएगा। लेकिन ये काम होगा कैसे? तो देखो, रैंडमली भारत सरकार ऐसे ही किसी को बाहर नहीं निकालती है, तो एक प्रोसेस स्थापित किया गया और उसमें इलीगल माइग्रेंट्स डिटर्मिनेशन Tribunal बनाने की बात हुई थी, आईएमडीटी। तो ये एक अदालत की तरह काम करने वाली बॉडी होगी, नाम से ही आप देख रहे हैं it's a Tribunal, तो एक प्रकार की जुडिशियल बॉडी, क्वाजी जुडिशियल है, ठीक है, जुडिशियल नहीं है। तो आईएमडीटी का ये काम होगा कि इलीगली जो माइग्रेंट असम में आ गए हैं उन्हें यहां पर आइडेंटिफाई करके, चिन्हित करके बाहर भेजा जाए। तो ये जो अकॉर्ड साइन हुए थे इसमें कई सारी डिटेल्स थी कि किसे नागरिकता दी जाएगी। तो सबसे पहले जो 1966 से पहले यहां पर आ गया है असम में, उसको नागरिकता दे दी जाएगी। फिर देखो 1960s में ईस्ट पाकिस्तान में काफी हालात खराब थे, युद्ध होने वाला था 1971 में, तो उसके पहले कई लोग माइग्रेट करे। जो शरणार्थी 1 जनवरी 1966 और 24 मार्च 1971 के बीच में आए थे उन्हें फॉरेनर्स एक्ट के तहत रजिस्टर किया जाएगा। उन सभी को रजिस्टर करने के बाद 10 साल का एक टाइम पीरियड दिया जाएगा और फिर यह तय किया जाएगा कि उन्हें नागरिकता दी जाएगी या नहीं। तो इन 10 सालों के टाइम पीरियड में इनको वोट देने का अधिकार नहीं होगा। 25 मार्च 1971 के बाद आने वाले शरणार्थियों को या लोगों को ना तो नागरिकता दी जाएगी, ना ही वोट देने का अधिकार मिलेगा और इन्हें देश से और असम से बाहर निकालने के लिए कदम उठाए जाएंगे। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि ये सभी वादे पूरे नहीं हो पाए, आईएमडीटी बहुत बुरी तरह फेल करते हैं। 20 साल के अंदर ये केवल 10,000 इलीगल इमिग्रेंट्स को चिन्हित कर पाए, आइडेंटिफाई कर पाए और उनमें से केवल 1,600 को भारत सरकार बांग्लादेश डिपोर्ट कर पाई थी। अब शुरुआती सालों में तो आईएमडीटी और असम के जो लोग हैं उनका मेन जो मकसद था वो बांग्लादेश से आने वाले बंगालियों को बाहर भेजने का था। लेकिन 97 के बाद क्या होता है कि ये आईएमडीटी कुछ और कम्युनिटीज को टारगेट करना शुरू करती है जो बांग्लादेशी नहीं थे। तो इन्हीं कम्युनिटीज में से एक थे असम में रहने वाले गुरखा। तो गुरखा कम्युनिटी एक्चुअली आइडेंटिफाई करना भी आसान था, टारगेट करना थोड़ा सा आसान था, ये बातें मतलब कही गई, तो इसीलिए इनको भी इसके आईएमडीटी के दायरे में लाया गया। और आईएमडीटी ने Gorkhas को भी कईयों को ये कहा कि आप भी अपनी नागरिकता प्रूव करो, और कई लोग नागरिकता प्रूव नहीं कर पाए क्योंकि उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं थे। लेकिन ओवरऑल आईएमडीटी से असम की जनता खुश नहीं थी। धीरे धीरे असम में इसके लिए गुस्सा बढ़ता गया। 2005 में ये आईएमडीटी का जो पूरा वर्किंग है सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होता है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आईएमडीटी फेलियर है। बाय the way इस केस को सर्बानंद सोनोवाल केस कहते हैं। सर्बानंद सोनोवाल आगे चलकर असम के मुख्यमंत्री बन जाते हैं, उस समय वो एक लॉयर थे। तो उन्होंने ये केस लड़ा और सुप्रीम कोर्ट ने ये आईएमडीटी वाला पूरा स्ट्राइक डाउन करके कहा सरकार को कि आप NRC करवाओ, ठीक है, आईएमडीटी काम नहीं कर रहा है, आपको एक नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन बनाना होगा जिसमें असम में जो नागरिकता अपनी प्रूव कर पाएगा उसी को नागरिक माना जाए, बाकी लोगों को आइडेंटिफाई करके आप वापस राज्य से या देश से बाहर निकालने के लिए काम शुरू करें। अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आईएमडीटी को तो बंद कर दिया गया, लेकिन असम गवर्नमेंट ने अपना इलीगल माइग्रेंट्स को आइडेंटिफाई करने का काम जारी रखने के लिए फॉरेनर ट्राइब्यूनल्स को बढ़ाना शुरू कर दिया। तो देखिए शुरुआत में इनकी संख्या काफी कम थी, धीरे धीरे बढ़ती गई और अब पिछले 12 साल में टोटल 100 फॉरेनर Tribunal बन चुके हैं असम में। By the way this data is from the official website of government of Assam.
तो ये जो Foreigner Tribunal है, इसका काम क्या है? इलीगल माइग्रेंट्स को, यानी कि अवैध शरणार्थियों को चिन्हित करना और उनके खिलाफ केस चलाना। उनको मौका दिया जाता है यहाँ पर कि आप अपनी सिटीजनशिप प्रूव कर सकते हो तो कर दो। तो ये Tribunal एक तरह से अदालतों का काम करते हैं, ये जुडिशरी नहीं है लेकिन ये क्वाजी जुडिशियल बॉडीज हैं, याद रखना। और इनको पावर क्या करता है, दो कानून है, Foreigners Tribunal Act जो एक प्रॉपर कानून है और दूसरा Foreigner Tribunal Order 1964 का। और अब इन ट्राइब्यूनल्स को काफी असम सरकार ने पावर दिए, इनमें स्पेशल जजेस अपॉइंट किए गए। तो ये जो Tribunal है अब ये कई सारे पुराने केसेस को हैंडल कर रहे हैं और नए केसेस भी इनमें दर्ज किए गए। अब मैं बात करता हूं Gorkhas की। तो देखो, आप सभी ये बात जानते होंगे कि गोरखा जो है वो नेपाल से ओरिजिनेट करते हैं। भारत में अक्सर एक मिसकंसेप्शन रहता है कि सभी नेपाली गोरखा हैं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। नेपाल में एक समुदाय है गोरखा, जो एट्थ सेंचुरी में सेंट गोरखनाथ से अपना डिसेंट ट्रे, मतलब ट्रेस करते हैं। तो Gorkhas जो है ये अंग्रेजों के समय में आर्मी में बड़ी संख्या में शामिल होते हैं। 1816 में नेपाल जब युद्ध हार जाता है भारत से, मतलब ब्रिटिश इंडिया से, तो उसके बाद कई सारे Gorkhas को ब्रिटिश आर्मी में रिक्रूट किया जाता है और ये यूनिट्स बहुत समय तक बने रहते हैं। इनफैक्ट आजादी के बाद आज भी ब्रिटेन, इंडिया, सिंगापुर, इन सभी देशों में आज भी गोरखा यूनिट्स हैं और उनका सबका रिक्रूटमेंट नेपाल से होता है। तो ये जो ब्रिटिश आर्मी के गोरखा यूनिट्स थे, इनमें से कई असम में तैनात किए गए। तो धीरे धीरे Gorkhas 1890s में ही यहाँ पर आना शुरू हो गए थे असम में। और कई बार ऐसा होता था कि देखो रिटायरमेंट के बाद लोग यहीं सेटल हो गए, है ना, तो इस तरह की चीजें होती रही। तो धीरे धीरे Gorkhas यहाँ पर असम में भी सेटल होना स्टार्ट कर देते हैं। आजादी के बाद क्या होता है कि एक एग्रीमेंट होता है, tripartite agreement between British India and Nepal. इसमें यह तय किया जाता है कि जितनी भी आर्मी की गोरखा रेजिमेंट्स है उनको डिवाइड किया जाएगा। तो इसीलिए ब्रिटिश में भी, ब्रिटिश आर्मी में आज भी गोरखा रेजिमेंट्स हैं, भारत में भी हैं और नेपाल में तो ऑफकोर्स है ही। अब गोरखा को लेकर भारत में न केवल असम बल्कि दूसरे राज्यों में जैसे पश्चिम बंगाल में भी कई सारी समस्याएं आई हैं, क्योंकि वेस्ट बंगाल, सिक्किम और असम ये वो एरियाज हैं जहां पर नेपाली स्पीकिंग Gorkhas की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है। और according to the Gorkha organisations like Bharatiya Gorkha Parisangh, Assam में लगभग 25 लाख गोरखा आज के समय में रहते हैं। तो अब ये जो गोरखा समुदाय है इसके नागरिकता को लेकर सवाल उस समय असम अकॉर्ड के बाद भी एक बार उठा था। तब गृह मंत्रालय ने एक नोटिफिकेशन जारी करके ये बात साफ कर दी थी कि जो भी गोरखा भारत में डोमिसाइल्ड हैं, यहां पर रह रहे हैं जब से संविधान बना है, जिनका जन्म भारत में हुआ या फिर जिनके एक या दो माता पिता में से कोई भी एक या दोनों ही भारत के नागरिक थे, तो वो यहाँ के नागरिक हैं, उनको फॉरेन सिटीजन के रूप में नहीं देखा जा सकता। तो ये नोटिफिकेशन 88 में जारी कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद क्या होता है, मैंने आपको बताया ये 97 में असम में फिर से एक फोकस इस पर आता है कि बांग्लादेशियों के अलावा जो दूसरे भी लोग हैं समुदाय के उनको भी टारगेट किया गया। तो उसमें कई Gorkhas को भी डी वोटर मार्क कर दिया जाता है। तो देखो, इलेक्टोरल लिस्ट जब रिवाइज होती है तो उसमें डी का मतलब होता है डाउटफुल, यानी कि इस वोटर की नागरिकता पर संशय है, डाउट है। तो बाईस हजार Gorkhas को असम में सत्तानवे में डी वोटर मार्क कर दिया गया इलेक्टोरल रोल्स में, जबकि वो कई जनरेशन से यहां पर रह रहे थे, इनमें से ज्यादातर, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा सारे रह रहे होंगे, बट ज्यादातर जो है वो लगभग पचास सौ सालों से यहीं पर रह रहे थे, लेकिन फिर भी उनके आगे वो डी वोटर का साइन लगा दिया जाता है और उन, उनके ऊपर केस चलाया जाता है कि अब आप ये प्रूव करिए कि आप भारत के नागरिक हैं। तो इनमें से ढाई हजार केसेस जो हैं वो अभी भी इन फॉरेन ट्रिब्यूनल्स में चल रहे थे। पिछले सात आठ सालों में जब से nrc का काम चल रहा है उसमें 500 केसेस डिस्पोज ऑफ करे जा चुके थे, लेकिन अभी भी 2000 के आसपास केसेस चल रहे थे और कईयों पर यह तलवार लटक रही थी कि उनके खिलाफ कभी भी फॉरेनर Tribunal के अंदर केस दर्ज हो सकता है और उनको फॉरेनर डिक्लेयर कर दिया जाएगा और डिटेंशन कैंप में भी डाला जा सकता है। तो गोरखा समुदाय के सामने असम में सबसे बड़ा सवाल यह था कि क्या वो nrc में रजिस्टर होने के लिए एलिजिबल हैं। तो देखिए, जो व्यक्ति असम में कई दशकों से रह रहा है, एटलीस्ट 71 के पहले से रह रहा है, 66 के पहले से रह रहा है, वो बिल्कुल एलिजिबल है भारतीय नागरिक बनने के लिए और nrc में उनका नाम भी दर्ज होगा। लेकिन जो नेपाली सिटीजन है, यानी कि जो Gorkhas असम में रह रहे हैं लेकिन उनकी नागरिकता नेपाल की है, वो nrc में दर्ज नहीं हो सकता उनका नाम, क्योंकि वो नेपाली सिटीजन हैं। ठीक है, अब भारत और नेपाल के बीच में एक संधि हुई थी और उसमें ये बात हुई थी कि दोनों देशों के नागरिक काम कर सकते हैं। जैसे आप देखते होंगे कि कई नेपाली सिटीजन्स भारत में रहकर काम करते हैं, तो ऐसे बहुत सारे सिटीजन्स थे जो यहां पर रह रहे थे। तो ये बात डिसाइड करी गई कि इनको Foreigners Tribunal के अंदर नहीं भेजा जाएगा। ठीक है, तो चाहे वो नेपाल के सिटीजन है, nrc में नाम दर्ज नहीं हो सकता, लेकिन उनके खिलाफ केस नहीं चलाए जाएंगे। इसके बावजूद कई लोगों पर केस चलाए गए। तो Gorkhas का जो संगठन है बीजीपी, उसने 2017 में भी जब nrc का पहला रफ ड्राफ्ट पब्लिश हुआ था तब भी ये कंप्लेन करी थी कि इसमें Gorkhas का नाम नहीं डाला गया है, Gorkhas को nrc से एक्सक्लूड किया जा रहा है। और धीरे धीरे ये समस्या बढ़ती गई। 2018 में गृह मंत्रालय ने, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने फिर से वही पुराना नोटिफिकेशन जारी किया और कहा कि Gorkhas जो हैं ये भारत के नागरिक हैं और इनको फॉरेनर Tribunal के अंदर नहीं भेजा जाना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद जब फाइनल nrc पब्लिश होता है 2019 में, आज से दो साल पहले पब्लिश हुआ था, तो 19 लाख लोगों का नाम इसमें नहीं था। यानी कि असम की जो आबादी है वहां पे ऑलमोस्ट 20 लाख जो लोग हैं वो nrc की लिस्ट में नहीं आए थे। इनमें से एक लाख गोरखा थे। तो एक लाख बड़ी संख्या है, मतलब 22 से 25 लाख के बीच में आबादी है Gorkhas की, उसमें से एक लाख Gorkhas को nrc में शामिल नहीं किया गया था। तो इसको लेकर गोरखा समुदाय फिर से लगातार सरकार से कह रहे थे कि आप इस प्रोसेस को रिवाइज करो। तो अब असम सरकार ने 2021 में यह निर्णय लिया है कि जिन Gorkhas पर Tribunal में केसेस चल रहे थे, जिन्हें विदेशी कहा जा रहा था और उन्हें कहा जा रहा था कि आप प्रूव करिए कि आप भारत के नागरिक हैं, तो वो केसेस जो हैं अब नहीं चलाए जाएंगे। और इससे समुदाय ऑब्वियसली खुश है। डी वोटर का जो टैग है वो भी हटा दिया जाएगा और असम की चार असेंबली सीटों पर अभी बाई इलेक्शंस होने वाले हैं, उसमें ये Gorkhas वोट भी कर सकेंगे। तो this is a good news for the community और इसका स्वागत किया है जो भारतीय गोरखा परिसंघ है, उन्होंने धन्यवाद दिया है असम के मुख्यमंत्री को और ये स्टेटमेंट है, आप चाहें तो उसको पढ़ सकते हैं। तो ये था पूरा टॉपिक, आई होप आपको इंटरेस्टिंग लगा। टेलीग्राम चैनल यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। और अगर आप Unacademy पर UPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो भारत के बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ पर पढ़ाते हैं, याद रखिएगा, ऑफलाइन या ऑनलाइन जो भी इंस्टीट्यूट्स हैं सभी के टीचर्स अब यहाँ पर पढ़ा रहे हैं। हमारे यहाँ पर बहुत सारी Special Classes होती हैं जो फ्री हैं। इन क्लासेस को आप देखिए, इनसे सीखिए, आपकी डेली इनसे लर्निंग होगी। और अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी एक शेड्यूल के साथ, एक टाइम टेबल के साथ करना चाहते हो तो प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के पेड कोर्सेज हैं, पेड सब्सक्रिप्शंस हैं, इनको आप ज्वाइन कर सकते हो। आइकॉनिक में एक सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी एक मेंटोर के द्वारा। जो भी कोर्स आप लें उसमें महिपाल रेफरल कोड को अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो ये वाली प्राइसेस पे नहीं करनी होंगी, डिस्काउंट के बाद आपको ये प्राइसेस पे करनी है। ऑप्शनल की तैयारी भी आप प्लेटफॉर्म पर कर सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि जीएस और ऑप्शनल दोनों की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं एक ही प्लेटफॉर्म पे तो इससे बेहतर ऑफर आपको नहीं मिलेगा। फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में आपको पूरे सिलेबस की तैयारी मिल जाएगी यहाँ पर इस फ्रीडम ऑफर में, कॉम्बो ऑफर में। यहाँ पर आपको classes, mains test series, prelims test series, printed किताबें, ऑप्शनल की क्लासेस, ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज, ये सब कुछ मिल जाएगा। और, और इसमें ये प्राइस भी नहीं है, आप महिपाल कोड यूज करोगे तो आपको ये प्राइस फिफ्टी थाउजेंड से नीचे आ जाएगा। और याद रखिए कि ये ऑफर एटीन अगस्त तक के लिए है, तो इसको यूटिलाइज कीजिए। आप इस ऑफर को ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं, तो आपको हर महीने लगभग चार हज़ार, four thousand one hundred rupees pay करना होगा। बीस किताबों का सेट आपको पूरा फ्री मिलेगा इसमें, हिंदी या इंग्लिश जिसमें भी आप चाहें। एक्स्ट्रा एडेड बेनिफिट्स हैं, extended validity, prelims and mains test series, optional के बहुत सारे नए बैचेस अभी स्टार्ट होने वाले हैं और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी हमने शुरू कर दी है। कई और बेनिफिट्स हैं जो इस वक्त चल रहे हैं सीएसई अश्योर और मेंटोरशिप डेज के तहत। नए बैचेस ग्यारह अगस्त से शुरू हो रहे हैं और इन बैचेस के लिंक मैंने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिए हैं, आप वहां से उन्हें देख सकते हैं। उन्नीस अगस्त से मेरा Medieval History का कोर्स स्टार्ट होने वाला है, इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसको जरूर ज्वाइन कीजिए जो भी प्लस सब्सक्राइबर हैं। नहीं है तो प्लस सब्सक्रिप्शन लेने के बाद आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बारह घंटे में हम पूरी Medieval History पढ़ने वाले हैं। फ्री टेस्ट सीरीज का लाभ उठाइए और यहाँ पर अच्छा स्कोर करेंगे तो कॉम्बैट में बढ़िया रैंक लाओगे, यहाँ पर प्राइजेस जीत सकते हो बढ़िया रैंक लाकर, और सबसे इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप मिलेगी। तो ये सारे सब्सक्रिप्शन आप फ्री में अवेल कर सकते हैं। कहीं पर भी आपसे अनलॉक या इनवाइट कोड मांगा जाता है तो you can use this code, इससे सभी फ्री इनिशिएटिव्स अनलॉक हो जाएंगे। Thank you very much for watching this, have a great day.